हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल BEST IN MARKET को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं अगर आप trading करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल वायरल हिंदी टीवी को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं MOTHERSON SUMI इंडिया के बारे में, जो कि आज के दिन आपको करीब करीब पाँच परसेंट करेक्ट होते हुए देखने को मिला है। अब यहाँ पर आपको इतनी बड़ी गिरावट के पीछे क्या वजह है वो सिंपल से मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हाल में ही कंपनी का जो रिजल्ट आया है वो काफ़ी गड़बड़ आया है, जिसकी वजह से इस कंपनी में आपको काफ़ी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। लेकिन क्या दोस्तों इतनी अच्छी खासी गिरावट देखने के बाद भी हमें इस स्टॉक में बाय करके चलना चाहिए? तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखते हो तो आप क्लियरली देख सकते हो जो कंपनी का बावन वीक का हाई लगा था वो टू सेवेंटी टू रुपीज़ के पास का आपको देखने को मिल रहा है, और वहीं जो आपको कंपनी का लो लगते हुए देखने को मिला है वो आज के दिन one fifty seven point forty rupees का आपको देखने को मिला है। अब दोस्तों ये कंपनी आपके पोर्टफोलियो में अगर है तो आपके दिमाग में यही चल रहा होगा कि ये कंपनी इंडियन इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है ऑटोमोटिव सेक्टर की, और आने वाले समय में कंपनी को पीएलआई स्कीम से भी काफ़ी शानदार फ़ायदा देखने को मिल सकता है। लेकिन अभी के समय में जो कंपनी का रिजल्ट है वो उतना खास नहीं आया है, जिसकी वजह से अभी के समय में आपको कंपनी में अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल चुकी है। तो आगे हमें इस स्टॉक में क्या करना चाहिए उन सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे चार्ट्स पर। अब दोस्तों आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो शेयर होल्डिंग पैटर्न पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए एफ आईज और डी आईज की होल्डिंग होने वाली है। अगर आप सितंबर क्वार्टर की बात करते हो तो जो एफ आईज की होल्डिंग है वो 16.40 आपको देखने को मिल रही है। वहीं अगर दिसंबर क्वार्टर की बात करें तो ये होल्डिंग थोड़ी सी इंक्रीज हो गई और 16.43% की होल्डिंग हो चुकी है। वहीं अगर डी आईज की बात करें तो ये होल्डिंग पहले 13.64 की थी, जो कि अभी इंक्रीज होकर के 13.87 की हो चुकी है। अब दोस्तों हर किसी को ये पता है कि गवर्नमेंट का सपोर्ट ऑटोमोटिव सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से हर किसी को कहीं ना कहीं ये अनुमान तो है ही कि आने वाले पाँच सालों के अंदर इन कंपनीज में काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है और हो सकता है कि ये कंपनीज आपको मल्टी बैगर रिटर्न भी दे दें। तो मल्टी बैगर रिटर्न पाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इन कंपनीज को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना पड़ेगा। और ये स्टॉक भी ऐसा ही स्टॉक है जिसको अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड करते हो तो आपको ये अच्छे खासे मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है। दोस्तों कंपनी के चार्ट्स पर बढ़ने से पहले कंपनी के थोड़े से बेसिक प्रोफाइल को हम देख लेते हैं। कंपनी को जो मार्केट कैप हमें देखने को मिल रहा है वो पचास हज़ार करोड़ का देखने को मिल रहा है। वहीं कंपनी के ऊपर डेप्ट की बात करें तो लगभग लगभग आपको बारह हज़ार करोड़ का डेप्ट देखने को मिल रहा है। कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो चौदह सौ पैंसठ करोड़ का नेट प्रॉफिट है कंपनी को। प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो 61% की प्रमोटर होल्डिंग है। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ जानकर हैरानी होगी कि कंपनी की जो प्रमोटर होल्डिंग है उसमें 4% होल्डिंग प्लेज्ड है, मतलब गिरवी रखी हुई है, और ये किसी भी कंपनी के लिए अच्छी बात नहीं साबित होती है। वहीं दोस्तों इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वो भी आपको 4.64 का देखने को मिल रहा है, और बाकी सारी चीज़ें भी आप अगर यहाँ पर ध्यान से देखते हो तो सभी चीज़ें आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही हैं। अब दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम लोग सीधे सीधे MOTHERSON SUMI के चार्ट पर आ जाते हैं। आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि मैंने डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा के रखा हुआ है।
अगर हम पिछले एक साल से लेकर के अभी तक के इस स्टॉक की परफॉर्मेंस की बात करें तो ये स्टॉक अभी के समय में आपको बावन वीक के लो पर देखने को मिल रहा होगा। लेकिन आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो ये स्टॉक कंटिन्यूअसली आपको एक रेंज के अंदर मूव होता हुआ देखने को मिला है पिछले एक साल से। और इस रेंज की अगर मैं लोअर और अपर एंड की बात करूँ तो ये स्टॉक का जो लोअर एंड आपको देखने को मिला था वो करीब करीब हमारे दो सौ रुपये के आसपास देखने को मिल रहा था। और वहीं जो इसका हाइयर एंड था वो करीब करीब हमें दो सौ पचास रुपये से लेकर के दो सौ साठ रुपये के बीच में देखने को मिला था। और अभी के समय में दोस्तों आप क्लियरली देख सकते हो कि इस रेंज पर हमारे स्टॉक ने काफ़ी बार सपोर्ट लेने की कोशिश की, काफ़ी बार, एक बार नहीं, काफ़ी बार एग्जैक्टली इसी इन्हीं लेवल्स पर, मतलब अपर एंड पर और लोअर एंड पर काफ़ी बार सपोर्ट लेने की कोशिश की। लेकिन यहाँ पर आपको देखने को क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि इस स्टॉक में आपको एक अच्छा खासा गैप क्रिएट होते हुए देखने को मिला है और इस गैप का रीज़न आपको पता होगा कि क्या है। इस गैप का रीज़न एक्चुअली दोस्तों जो एम एस डब्ल्यू I L जो इनका वायरिंग हार्नेस बिजनेस वाला शेयर है उसका डिमर्जर का प्लान था और जिस वजह से कंपनी ने अपने इवैल्यूएशन को एडजस्ट करने के लिए अपने MOTHERSON SUMI wiring harness India limited के शेयर के प्राइस को यहाँ पर एडजस्ट किया था, जिसकी वजह से इस स्टॉक में आपको काफ़ी ज़्यादा प्राइस ड्रॉप होते हुए देखने को मिला। लेकिन आपको एक चीज़ ये याद रखनी है कि जिनके पास भी रिकॉर्ड डेट से पहले इस स्टॉक के होल्डिंग्स थी उन्हें ये शेयर मार्च के एंड और अप्रैल के फर्स्ट वीक में देखने को अपने पोर्टफोलियो में मिल जाएंगे। लेकिन ये सारी बातें तो ठीक है, इसके बाद भी आप देख सकते हो कि इस स्टॉक में काफ़ी अच्छा खासा प्रेशर बना हुआ है। यहाँ पर आपका प्राइस एडजस्ट हो गया, लेकिन आपको यहाँ पर एक चीज़ समझने की ज़रूरत ये है कि जैसे कि आप देख सकते हो कि ये एक रेंज बनी हुई थी और इस रेंज की वजह से कंटिन्यूअसली क्या होता है कि जब भी ये स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट लेता है तो काफ़ी लोग यहाँ पर बाई करके इस स्टॉक को स्विंग के लिए प्ले करते हैं। अब जैसे ही आपने यहाँ पर बाई किया होगा, कई लोग यहाँ पर क्या करते हैं, एग्जिट प्लान कर लेते हैं। अब जैसे ही ये एग्जिट करते हैं तो क्या हो जाता है, ये स्विंग ट्रेड की तरह प्ले हो जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जैसे ही ये स्टॉक यहाँ से 10-20 पॉइंट नीचे स्लिप होना स्टार्ट हुआ, यहाँ पर आप देख सकते हो वही चीज़ हुई है, जैसे ही 10-20 पॉइंट स्लिप होना स्टार्ट हुआ लोगों के लगातार यहाँ पर क्या हिट होना चालू हो गए, एसएल स्टॉप लॉसेस, और जिसकी वजह से आपको लगातार इस स्टॉक में प्रेशर देखने को मिल रहा है और प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। अब दोस्तों मेरी नज़र में इस स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए, मेरी नज़र में दोस्तों इस स्टॉक में हमें थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी बाय करना स्टार्ट कर देना चाहिए। और ये मैं क्यों बता रहा हूँ, इसके पीछे का रीज़न भी समझ लो। अब रीजंस की बात करूँ तो देखो सबसे पहला रीज़न ये है दोस्तों कि ये स्टॉक आपको पिछले एक साल से कंसोलिडेटेड, मतलब एक रेंज के अंदर मूव करता हुआ देखने को मिल रहा है और रेंज की वजह से आप ये चीज़ समझ गए होंगे कई लोग इस स्टॉक के अंदर परेशान होकर के इस स्टॉक को छोड़ करके जा चुके हैं। और वहीं आपके दिमाग में अभी सबसे बड़ा डाउट ये उठ रहा होगा कि यहाँ पर एक गैप क्रिएट हुआ है और इस रेंज में हमें एक ब्रेकडाउन देखने को मिला है, तो इस वजह से हम क्यों इस स्टॉक में एंट्री बनाएं, क्योंकि ऑलरेडी तो इस स्टॉक में ब्रेकडाउन हो चुका है। लेकिन दोस्तों ये चीज़ आपको समझना यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि ये ब्रेकडाउन नहीं है, ये एक्चुअली प्राइस का एडजस्टमेंट है। जो इनका डिमर्जर का शेयर है उसके प्राइस के एडजस्टमेंट की वजह से यहाँ पर प्राइस नीचे गया है, कोई और बड़ी वजह नहीं है जिस वजह से प्राइस क्रैश हुआ हो। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टॉक काफ़ी लंबे समय से अभी तक एक रेंज के अंदर ही मूव कर रहा है और ये चीज़ आपको किसी भी यूट्यूब चैनल पर सुनने को नहीं मिलेगी। तो इसलिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब वहीं दोस्तों इस स्टॉक में कई लोगों का सवाल ये रहता है कि हमें कहाँ पर एंट्री बनानी है। अब जैसे कि आप देख सकते हो कि इस स्टॉक में लोगों के दिमाग में बस यही चल रहा है कि हमारे स्टॉप लॉसेस हिट हो गए, अपनी होल्डिंग हमें बेच देनी चाहिए, ये स्टॉक ऑलरेडी ब्रेकआउट कर चुका है।
तो दोस्तों ये प्रेशर आपको कुछ दिन तक और देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आपके पास ये स्टॉक ऑलरेडी है तो आपको सिंपली एक चीज़ करना है कि अपनी पोजीशंस को होल्ड करके रखना है। और एक चीज़ कर सकते हो कि अगर आपको ये स्टॉक नीचे आते हुए देखने को मिलता है तो आप लोअर लेवल्स पर एवरेज करने के बारे में प्लान कर सकते हो। अब दोस्तों लोअर लेवल्स की बात करूँ तो आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि ये स्टॉक ने इन दोनों जगह पर सपोर्ट लेने की कोशिश की थी। अब दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात ये उठती है कि ये सपोर्ट लेवल कहाँ पर निकल के आ रहा है। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये सपोर्ट लेवल आपको वन हंड्रेड थर्टी फाइव रुपीज़ से लेकर के वन हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ के बीच की रेंज का देखने को मिल रहा है। और अगर आपको ये स्टॉक इस रेंज के अंदर आते हुए देखने को मिलता है तो आप चाहो तो यहाँ पर एक बाइंग पोजीशन इनिशिएट कर सकते हो और ये मेरे लिए बेस्ट बाइंग लेवल होने वाला है इस स्टॉक में फिर से। वहीं दोस्तों जिन लोगों को थोड़ा और डर लग रहा है, जो अभी तक अपनी पोजीशन को होल्ड करके रखे हुए हैं इस स्टॉक में, उनके लिए दोस्तों सिंपल सा जो स्टॉप लॉस होने वाला है वो इस वाले पॉइंट पर होने वाला है। तो आप चाहो तो इस स्टॉक में जो स्टॉप लॉस लगा करके चल सकते हो वो वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ के नीचे का लगा सकते हो। अब ये वन ट्वेंटी रुपीज़ से नीचे का आपको लगाना है, इसका मतलब ये आपका वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ से लेकर के वन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ के बीच का हो सकता है। और वहीं दोस्तों अगर आपने ऊपर के पोजीशंस पे कहीं बना करके आप पोजीशन फंस गए हो तो आप चाहो तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में एवरेज करना स्टार्ट कर सकते हो। अभी के समय में ऑलरेडी ये स्टॉक आपको वन हंड्रेड फिफ्टी एट रुपीज़ के आसपास देखने को मिल रहा होगा, लेकिन आपको जो बेस्ट बाइंग लेवल मैंने आपको बताया है वो है वन हंड्रेड थर्टी फाइव रुपीज़ से लेकर के वन हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ के बीच का। और वहीं दोस्तों जो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए वो होना चाहिए वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ से लेकर के वन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ का। अब दोस्तों हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ ये निकल के आती है कि इस स्टॉक से हम लोग टारगेट कितना एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो अभी के समय में इस स्टॉक में और पूरे ऑटोमोबाइल सेक्टर में अच्छा खासा प्रेशर देखने को मिल रहा है, जिस वजह से ये स्टॉक भी आपको फॉल होते हुए देखने को मिल रहा है। और आपको एक चीज़ अच्छे से पता होगी कि ऑटोमोटिव सेक्टर में अभी सबसे बड़ी जो शॉर्टेज चल रही है वो चल रही है सेमीकंडक्टर चिप की शॉर्टेज, और जैसे ही ये शॉर्टेज खत्म होगी आपको ऑटोमोटिव सेक्टर में वापस से काफ़ी तेजी देखने को मिलने वाली है। खैर उन सब बातों को साइड करके इस स्टॉक में अगर मैं टारगेट की बात करूँ तो ये ध्यान रखिएगा कि अगर आप इस लेवल पर एंट्री बनाते हो तो जो आपका फर्स्ट टारगेट इस स्टॉक में निकल के आना चाहिए वो आना चाहिए स्विंग के बेसिस पे वन हंड्रेड एटी रुपीज़ का। अब ये उन लोगों के लिए जो लोग स्विंग प्ले करते हैं। वहीं दोस्तों इस स्टॉक से सेकंड टारगेट आपका निकल के आना चाहिए टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ का। अब ये शॉर्ट टर्म टारगेट्स मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ यहाँ पर आपको प्रॉफिट बुकिंग्स भी देखने को मिल सकती हैं। और वहीं दोस्तों अगर आप इसको थोड़े से और लंबे समय तक होल्ड करते हो तो ये स्टॉक आपको वापस से दो सौ पचहत्तर रुपये के आसपास जाते हुए देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों इस टारगेट की ड्यूरेशन की बात करूँ तो ये शॉर्ट टर्म टारगेट है। शॉर्ट टर्म टारगेट का मतलब सिंपली दोस्तों ये टारगेट आपको एक साल के अंदर अचीव होते हुए देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों अगर लॉन्ग टर्म टारगेट की बात करूँ तो इस स्टॉक में जो लॉन्ग टर्म टारगेट मेरे को एक्सपेक्टेड है, मेरे को ऐसा लगता है कि पाँच साल के अंदर ये स्टॉक आपको एक हज़ार रुपये के ऊपर बहुत आराम से निकलते हुए देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों जिस हिसाब से इसके अंदर प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग थोड़ी थोड़ी करके बढ़ाते जा रहे हैं, मुझे लगता है कि आने वाले पाँच सालों के अंदर ये स्टॉक आपको चौदह सौ रुपये से लेकर के पंद्रह सौ रुपये के बीच में आपको देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों ये टारगेट थोड़े से एग्रेसिव ज़रूर है, लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि ऑटोमोटिव सेक्टर में अभी सबसे बड़ी जो दिक्कत चल रही है वो चिप शॉर्टेजेस की चल रही है, जिसकी वजह से पूरा प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा स्लो हो गया है, जिसकी वजह से जो ऑटोमोटिव पार्ट्स के इक्विपमेंट की डिमांड है वो भी हमें काफ़ी लो होते हुए देखने को मिली है और जिसका इंपैक्ट इस कंपनी के ऊपर भी देखने को मिला है और वो इसके रिजल्ट्स में क्लियरली शो हो रहा है। आई होप दोस्तों इस वीडियो में बताई गई चीज़ें आपको बहुत क्लियरली समझ में आई होंगी और इसी तरह की वीडियोस पाते रहने के लिए हमारे चैनल BEST IN MARKET को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।